आपको बदाने कि EVM से जुड़ी ये बड़ी खबर है दरसल EVM से जुड़ी विवी पैट में मशीन में कथित गड़बडी के दावी के बीच कॉंग्रेस ने चुनाव आयोग से मिलने का वक्त मांगा है कॉंग्रेस के महा सचीव जैराम रमेश ने चुनाव आयोग को चिठी लिखी है और इस चिठी में कहा गया है कि कॉंग्रेस के 3-4 लोग चुनाव आयोग के सामने विवी पैट मशीन पर अपना मत रखना चाहते हैं हाल ही में सोचल मीडिया पर एक वीडियो दरसल जम कर वारल हुआ था जिसमें विवी पैट मशीन में गड़बड़ी का दावा किया गया था एवी अम में कथित गड़बड़ी का ये मामला सुप्रीम कोर्ट भी पहुँच चुका है कॉंग्रस ने चुनाव आयोक को बकाइदा इसके लिए चिठ्थी लिखी जैराम रमेश ने मिलने का वक्त मांगा है तो वीवी पैट पर मत रखना चाहते हैं यह कहना है कॉंग्रिस पार्टी की तरफ से जेराम परमिश का तीन से चार सदसी टीम जो है वो मिलना चाहती है तो एहम कबर बड़ी कबर क्योंकि लगतार वीपक्ष जो है इवीएम को मुद्दा बनाता है वीपक्ष लगतार इवीएम में गड़बड़ी के आरोप जो है वो लगता आता है और अब देखना होगा कि जिस तरह किसे चुनाव आयोग से मिलने का समय जेराम परमिश की जो थे वो दरसल लगातार कॉंग्रेस पार्टी के तरफ से तमाम वीपक्ष दलों के तरफ से उठाए जा चुकि है अब ऐसे में एवीएम की शिकायत लेकर के चुनाव आयोग कॉंग्रेस पार्टी पहुंची है जेराम रमिश ने चुनाव आयोग से मिलने का वक्त मांग तो एक बार फिर से एवीएम पर संग्राम जो है वो देखने को मिल रहा है क्योंकि अब एवीएम की शिकायत लेकर के कॉंग्रेस पार्टी चुनाव आयोग पहुंच चुकि है दरसल पिश्य दिनों आपको याद होगा कि एवीएम को लेकर वीवीपैट को लेकर के एक वी वांग वीपक्षी दलों की तरफ से ये की जा रही है कि आप इस बार के चुनाव में एवीएम का सहरा मत लीजे आप सिधा सिधा बैलेट पेपर से चुनाव जो है वो कराईए उसके बाद पता चल जाएगा कि बीज़पी को लोग वाकि में इतना पसंद करते हैं या फिर ये सब कुछ एवीएम का खेल है क्योंकि एवीएम में गड़बड़ी का आरूप विवक्ष लंबे समय से लगा रहा है अब ऐसे में ये मामला जो है बकायदा एक बार फिर से संगराम के तरफ बढ़ता वदिख रहा है क्योंकि लोग सबाच चुनाव होने है ऐसे में एव परश्चित के लिए हमारे साथ कॉंग्रेस से ता उदित राज जी जोड़ चुके हैं उदित जी बहुत बहुत स्वागत है आपका जनतंत्र टीवी पर उदित जी लगातार आरोप आपकी तरफ से ये लगा हुआ है कि एवीएम में गड़बड़ी होती है अब क्योंकि ल क्यों कि लिए लोगों के दोरा किया जा रहा है अगवी जैराम रमेश जी ने लिखा है तो मैं मांगा रहा है कि क्या होता है एलेक्शन कमिस्ट ने प्रक्ष नहीं है एज बात लेए दूसरी बात है इस इंगियम ते गलबड़ी हो या नादा हूँ तो पाइलेट पर से ल करता है अमेरिका में बाइलेट पर चुटा है जर्मनी में दो लोग कोट में रहे थे कि हम उतना जबकाश करते हैं तर जिस्ता नहीं है तो यहाँ पर भी भाई हाँ है अगे हमने एक्षपा गोटिंग कराई थी उस पर देखा है कि सेविंटी परसन लोग आते एवियम से पर जर्मनी में पूरे यूरोप में बाइलेट पिट पर लोट वो इतने डवांस दिन है उसके बाद में भी एवियम पर नहीं कर रहे अभी काते है कि समय लगता है अरे जंतन के चीमत भूत होती है उसके लिए एक महीने भी समय लगत कोई कम नहीं है आजागी लगाई में लाखों लोगों ने लाखों जेल गए हजारों वो मौत घाट उतार दिया गया जंतन तरो आजादी की कीमत के लिए यह क्या है अमेरिका में तो संदी सक बाइलेट पेपर की काउंटिंग होती रहती है अधित राजी सवाल यह है देखिए आप लोग को लगतार यह बात कह रहें कि EVM हटेगा तभी देश बचेगा क्योंकि यह देश का सवाल है देश को बचाने के लिए सभी देश के लोग एक साथ आए देश के लोग आपके साथ आजेंगे लेकिन आपके साथ जो बाकिया और दल है क्या आपकी इस मुही में वो सब भी साथ कड़े आई इंडिया ये में जितने शामिल हैं अभी एक वीडियो जम करके वारल हुई थी उदिजी मैंने खुद भी देखी थी जो कई बार सोचने पर मजबूर भी कर रही थी लेकिन क्या ये वो जो वीडियो वारल होचा तो आपको लिए अपनी बात रखने के लिए ये वीडियो कितना काम आएगी कि हाँ एवियम और वीवी पैट मशीनों से चेड़ चाड़ हो सकती है बीबी पैट जब से लगाया गया तब से एक और संद्या गया अर बीबी पैट से जो डाटा जाता है मरीम ड्रोंटमें किस में व्यूक्त में व island माली बीबी पैट में खाbu स्थिकन के लिए जाया है कि किसको बोड़ डाला जा रहि रेकिन बाद का जो दूसरा लेकिन वो लोग तो यह कहते हैं कि अगर EVM में गड़बड़ी होगी और अगर EVM संविधान लोग तंद के लिए खत्रा होगा तो आप लोगों ने करनाटक में जीत हासिल की आप लोगों ने जिस तरीके से अगर जिस राजु में आप जीत ते हैं कि हम देखो निश्बक्ष जीतने देते हैं अच्छा मतलब जहां अगर आपकी सरकार बन जाती है तो महाँ पर बीचेपी का जुगार नहीं लग पाता आप यह क्या है नहीं वह जानकर की भी कर देते हैं कि ताकि लोगों में इस्वाद बना रहे हैं आप लोगों की तरफ से एक EVM हटाओ मोर्चा बनाया गया है और हैस्टेग भी आप लोग चला रहें EVM हटाओ देश बचाओ यह कितना कारगर साबित हो रहा है जनता की भी समने जाना शुरू किया है और यह लड़ाई हम लड़ रहे हैं अब देखिए कब तो अब जनता उनको बचाने की जितने प्रयाग से किया जाएगा चलिए ठीक है बहुत बहुत शुक्रिया उदित राजी हमसे जुलने के लिए जनतंतर पर अपनी बात रखने के लिए तो दरसल इवेम की शिकायत लेकर के एक बार फिर से कॉंग्रेस पार्टी जो है वो चुनाव आयूग पहुँची है क्योंकि कॉंग्रेस पार्टी के लगतार ये कहना है कि इवेम जो है वो सम्विधान और लोकतंदर के लिए खत्रा है इवेम से जो चुनाव हो रहा है वो निश्पक्ष नहीं है इसी वज़ा से इवेम हटाओ मोर्चा जो है बकायदा बनाया भी गया है और अब देखना होगा कि जैराम रमीश ने चुनाव आयूग से मिलने का वक्त जो है वो मागा है